हेलो स्टूडेंट्स, हम BSc part one semester one के पेपर सेकंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की सेकंड यूनिट alkanes पढ़ रहे थे। उसमें हमने जो लास्ट लेक्चर हुआ था उसमें उसकी रासायनिक अभिक्रिया या केमिकल रिएक्शंस पढ़ी थी। हमने ये देखा कि संतृप्तता के कारण, सैचुरेशन के कारण जो एल्केन हैं वो अभिकर्मकों के रिएजेंट्स के प्रति क्या होते हैं, निष्क्रिय होते हैं, क्योंकि वो स्थायी होते हैं। क्रियात्मक समूह के अभाव में एल्केनों पर इलेक्ट्रॉन स्नेही या नाभिक स्नेही अभिकर्मकों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। एल्केन की जो अधिकांश रिएक्शंस हैं, अभिक्रियाएं हैं, वो मुक्त मूलक क्रियाविधि के द्वारा संपन्न होती हैं। अतः यह अभिक्रिया मुख्यतः पराबैंगनी किरण, उच्च ताप और परऑक्साइड की उपस्थिति में होती है। यानी कि हम जो आ, सबसे पहले इसका एक एग्जाम्पल लें, इसका उदाहरण लिया, हम हेलोजिनेशन देखें, उनका हेलोजनीकरण देखें और उसकी क्रियाविधि को हम आज पढ़ेंगे। उसका जो मैकेनिज़्म है वो किस तरह होता है। Halogenation, alkanes react with halogen in presence of sunlight, UV light or at high temperature to form a mixture of haloalkanes. सूर्य के प्रकाश हो या पराबैंगनी किरणें या फिर उच्च ताप पर एल्केन हेलोजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, हेलो एल्केन का मिश्रण बनाते हैं, उनका मिक्सचर बनाते हैं। The amount of various products formed depends on the amount of halogen used. विभिन्न उत्पाद जो हुए हैं, ये जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स हुए हैं, इनकी जो मात्रा है वो प्रयुक्त हेलोजन की मात्रा पर निर्भर करती है। हम कितना हेलोजन प्रयोग में ला रहे हैं इस पर उनके जो उत्पाद की मात्रा है, प्रोडक्ट की जो क्वांटिटी है, वो डिपेंड करती है। The thus methane undergoes chlorination as follows. हम एक एग्जाम्पल हमने लिया है क्लोरीनेशन या क्लोरीनीकरण का। सी एच फोर मीथेन के साथ आप क्लोरीन की अभिक्रिया करा रहे हैं। एच न्यू पराबैंगनी किरणें हैं।
या उच्च ताप ले लें, इन सब की प्रेजेंस में हमने देखा क्या बना C S three C L. आप और क्लोरीन इसमें ऐड कर रहे हैं, C S two C L two, then again it reacts with C L two, C H C L three, again it reacts with C L two, C C L four, carbon tetrachloride. The order of reactivity of different types of halogen, hydrogens of the alkane is, alkanes की जो विभिन्न प्रकार के हाइड्रोजनों की क्रियाशीलता है, उनकी रिएक्टिविटी का क्रम क्या रहता है? टर्शरी हाइड्रोजन है वो सबसे ज़्यादा क्रियाशील होते हैं बजाय किसके? सेकेंडरी के, और सेकेंडरी किससे ज़्यादा होते हैं? प्राइमरी से। हेलोजन की क्रियाशीलता, अब हम एल्केन को एक ही एल्कोन एल्केन लें, लेकिन हेलोजन यदि बदलते हैं तो फ्लोरीन की क्रियाशीलता ज़्यादा होती है क्लोरीन से, क्लोरीन की से की क्लोरीन ब्रोमीन से ज़्यादा होता है और ब्रोमीन आयोडीन से। मैकेनिज्म, अब हम इनका, इनकी क्रियाविधि देखेंगे, क्लोरीनीकरण की क्रियाविधि देखेंगे, mechanism of chlorination. It is known that the chlorination और bromination of alkane prompted by sunlight or ultraviolet light takes place by a free radical chain reaction. Alkane का जो क्लोरीनीकरण है या ब्रोमीनीकरण है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में मुक्त मूलक श्रृंखला अभिक्रिया द्वारा होता है, फ्री रेडिकल चेन रिएक्शन के द्वारा होता है। इस क्रियाविधि के it take, uh, there are always three fundamental stages in a chain reaction, namely chain reaction या जो श्रृंखला अभिक्रिया है उसके तीन पद होते हैं, तीन स्टेजेस होती हैं। First is the initiation of reaction, chain initiating step है सबसे पहले, चेन के, अ, श्रृंखला को प्रारंभ करने वाला पद। पहला पद क्या होता है? पहली स्टेज होती है कि चेन इनिशिएट हो, शुरू हो, chain initiation step. The initiation step involves the generation of chlorine free radicals by the homolytic cleavage of molecular chlorine. Molecular chlorine जो है वह क्लोरीन का क्या हो जाता है? होमोलिटिक क्लीवेज। आपने पढ़ा है क्लीवेज दो तरह के होते हैं, विखंडन दो तरह के होते हैं, विषमांश विखंडन और समांश विखंडन। ये होमोलाइटिक या सामांश विखंडन से क्या होता है, क्लोरीन के फ्री रेडिकल, फ्री रेडिकल, अ, मुक्त मूलक बनते हैं इस चेन इनिशिएशन स्टेप में। चेन के शुरू करने के लिए हम जानते हैं ये श्रृंखला अभिक्रिया है, मुक्त मूलक क्रियाविधि है, तो मुक्त मूलकों का निर्माण होता है इस पहले स्टेप में। The cleavage is endothermic. जो क्लीवेज है, ये जो विदलन है वो कैसा है, ऊष्मा शोषी है, endothermic, and requires 58 kilo calorie per mole of energy. क्या लेता है ये, कितना लेता है, 58 किलो कैलोरी पर मोल ऊर्जा की इसको आवश्यकता होती है, which is supplied either by heating the reaction mixture to 250 degree or eradicating by UV light at 487.5 nm. यह जिसे अभिक्रिया का जो मिश्रण है, या तो आप 250 डिग्री तक इसको गर्म कर लें या सूर्य के प्रकाश से, प्रकाश से 487.5 एन ए पर, एन एम पर जो इरेडिकेट किरणित करके इसको हम प्राप्त कर सकते हैं। कितनी एनर्जी चाहिए हमें? 58 किलो कैलोरी पर मोल एनर्जी चाहिए। किसके लिए? क्लोरीन के मॉलिक्यूल को सामांश विखंडन के लिए जो रिक्वायर्ड है, जो ज़रूरी है, इस क्लीवेज को तोड़ने के लिए, इस क्लीवेज के लिए ये जो बॉन्ड है क्लोरीन क्लोरीन के मध्य जो बंध बना हुआ है उसको तोड़ने के लिए, विषमांश सॉरी सामांश विखंडन के लिए हमें ज़रूरत है 58 किलो कैलोरी पर मोल की। वो हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? या तो आप इसे हीट करेंगे, हम हीट करेंगे 250 डिग्री सेंटीग्रेड तक, या यूवी लाइट के थ्रू इसको एनर्जी देंगे। ये सामांश विखंडन द्वारा क्या होता है, अ, chlorine free radical two C L free radical, C L के क्लोरीन के मुक्त मूलक का निर्माण होता है। दूसरा स्टेप है, तो पहले स्टेप में क्या हुआ है, मुक्त मूलक का निर्माण। दूसरा है प्रोपोगेशन स्टेप, चेन को सतत रखने वाला पद, चेन प्रोपोगेटिंग स्टेप, चेन को जारी रखने वाला पद। In the propagation stage of the reaction, highly active chlorine atom abstracts an atom of hydrogen from alkane to generate the alkyl radical.
इस पद में अतिक्रियाशील क्लोरीन मूलक एल्केन अणु से हाइड्रोजन को निष्कासित कर एल्किल मूलक बनाता है। ये क्या करता है? जो क्लोरीन फ्री रेडिकल है वो एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, निकाल लेता है एक हाइड्रोजन को किसमें से, जो आपका एल्केन है उसमें से एक हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है और क्या बना देता है, alkyl radical. The methyl radical reacts with another molecule of chlorine to produce methyl chloride. The methyl radical, ये जो methyl radical free radical first step में हुआ, इसमें, अ, ये जो, अ, मिथाइल फ्री रेडिकल आया है वो किससे रिएक्ट करता है, reacts with another molecule of chlorine. Chlorine के दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ में रिएक्ट करता है और produce methyl chloride, methyl chloride का निर्माण करता है एंड क्लोरीन फ्री रेडिकल, और एक क्लोरीन फ्री रेडिकल बनाता है, क्लोरीन मुक्त मूलक बनाता है। The process is repeated several times. यही प्रोसेस बहुत बार, सेवरल टाइम्स, बहुत बार क्या होता है, रिपीट होता है। यही प्रक्रिया बहुत बार दोहराई जाती है। C L four, C H four plus C L free radical, क्या हुआ, H C L plus C H three free radical, C H three plus C L, C L, C L two के साथ में इसने रिएक्शन किया, C H three C L plus C L free radical. Third जो स्टेप है, last step, termination step, termination reaction, chain, chain terminating step, chain को, चेन की समाप्ति वाला जो पद है, टर्मिनेट हो जाना, समाप्त हो जाना, चेन टर्मिनेटिंग स्टेप। इस पद में the a chain of reaction, a chain of reactions is terminated by combination of the radicals with themselves, usually on the walls of the reaction vessel, so that the energy liberated in the formation of the bond may be dissipated. इस पद में, इ-, इस पद में शेष दो मुक्त मूलकों के संयोग से क्या बनता है, उदासीन अणु बनता है। A chain reaction is terminated by combination of radical with themselves. जो फ्री रेडिकल है वो आपस में क्या हो जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं और usually on the walls of the reaction vessel, जो रिएक्शन वेसल का अभिक्रिया का जो वेसल है उसकी वॉल्स पर ही क्या हो जाते हैं, अ, वो कंबाइन हो जाते हैं, फ्री रेडिकल आपस में कंबाइन हो जाते हैं, so that the energy liberated, और जो एनर्जी लिबरेट होती है in the formation of bond में be dissipated. Cl free radical plus Cl free radical, Cl Cl, CS3 free radical plus Cl free radical gives you the CS3Cl, CS3 free radical plus CS3 free radical, higher alkene CS3 CS3. It becomes clear from the bond dissociation energies that although energy must be supplied for the chain initiation, the two propagation steps are exothermic and are repeated several times. बंध बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी जो है, बंध वियोजन ऊर्जा जो कि ऊपर हमने बताई है कोष्टक में, उसमें ब्रैकेट में बताई है, वह जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है उसके आधार पर ऐसा विदित होता है, ऐसा लगता है कि श्रृंखला प्रारंभ करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। बाकी जो दोनों प्रोपोगेटिंग स्टेप हैं, सतत पद हैं, वो कैसे हैं? एक्सोथर्मिक हैं, ऊष्माक्षेपी हैं, तथा इन पदों को रिपीट होने के, इन पदों की क्या होती है, रिपीटेशन होती रहती है, ये सेवरल टाइम्स रिपीटेड, रिपीट होते हैं। Thus a small amount of energy brings about conversions of several alkane molecules into alkyl halides. Halide. ये जो इस प्रकार छोटी सी ऊर्जा की मात्रा एल्केन अणुओं को एल्किल हैलाइडों में परिवर्तित कर देती है। The evidence for free radical mechanism comes from the observation that there is practically no region between chlorine and ethane at 120 degree. मुक्त मूलक क्रियाविधि की पुष्टि, उसका जो एविडेंस है, उसकी जो पुष्टि है वो इस बात से होती है कि क्लोरीन व इथेन के बीच 120 डिग्री पर कोई अभिक्रिया नहीं होती है।
120 डिग्री टेम्परेचर तक कोई अभिक्रिया नहीं होती है। However, the presence of a trace of tetraethyl lead known to produce free ethyl radicals at this temperature initiates a vigorous reaction. हालांकि जो टेट्राइथाइल लेड की जो अल्प मात्रा है, यदि हम उसमें थोड़ा सा टेट्राइथाइल लेड डाल दें तो उसकी उपस्थिति में इसी तापमान पर इथाइल फ्री रेडिकल उत्पन्न होते हैं। 120 डिग्री पे आप यदि क्लोरीन और इथेन की अभिक्रिया करेंगे तो वह नहीं होगी। यदि उसमें थोड़ा सा ट्रेस ऑफ टेट्राइथाइल लेड, थोड़े से अल्प मात्रा में टेट्राइथाइल लेड डालें तो इसकी प्रेजेंस में, इसकी उपस्थिति में यह अभिक्रिया संपन्न हो जाती है, क्योंकि इसमें क्या होता है, इथाइल फ्री रेडिकल उत्पन्न होता है। Further, in the presence of oxygen the rate of the reaction is considerably retarded because of the tendency of oxygen to combine with ethyl radical to produce a peroxy radical which is relatively unreactive. ये कह रहे हैं कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में अभिक्रिया की गति क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यदि ऑक्सीजन की हम प्रेजेंस लें तो उसकी उपस्थिति में अभिक्रिया की गति कम हो जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन इथाइल मूलक के साथ, इथाइल रेडिकल के साथ क्रिया करके क्या बना देता है, परऑक्सी रेडिकल बनाता है, जो कि अक्रियाशील है, जो कि अनरिएक्टिव है। हम ऑक्सीजन की यदि प्रेजेंस आ रहे हैं, यानी यदि हम टेट्राइथाइल लेड डालते हैं तो क्या होता है, रिएक्शन जल्दी होती है, विग्रस रिएक्शन को वो इनिशिएट करता है। और यदि ऑक्सीजन की प्रेजेंस रखें तो क्या होता है, अभिक्रिया की गति क्या हो जाती है, कम हो जाती है, क्योंकि परऑक्साइड, परऑक्सी जो मूलक होता है वह अक्रियाशील है। C S three C S two free radical आपने ये देखा, इसको प्लस ओ टू करा, C S three C S two O O free radical, ये क्या है, peroxy radical. A substance that slows down or stops a reaction even though present, present in small amount is called as inhibitor. एक ऐसा पदार्थ जिसकी सूक्ष्म मात्रा से, जिसकी स्मॉल क्वांटिटी से अभिक्रिया की गति कम या बिल्कुल रुक जाती है, उसे क्या कहते हैं, इनहिबिटर या निरोधक कहते हैं।
इनहिबिट कर देना है, इनहिबिटर कहलाता है। ऐसे पदार्थ जो कि अभिक्रिया की गति को क्या कर दें, कम कर दें या अभिक्रिया को बंद कर दें। The period of time during which inhibition lasts and after which the reaction proceed normally is called the inhibition period. Inhibition वह समय है जितने समय अभिक्रिया क्या होती है, अवरुद्ध रहती है, इसके बाद सामान्य रूप से चलती है। अभिक्रिया थोड़ी देर के लिए इनहिबिट हो गई है, वो proceed inhibition last and after which the reaction proceed normally, और उसके बाद में यदि वह सामान्य गति से चलती है तो हम क्या कहते हैं इसे, इनहिबिशन संदमन काल, इनहिबिशन पीरियड कहते हैं। और उसके बाद में जो अभिक्रिया है वो सामान्य रूप से चल, चलती है। Bromination of alkanes proceeds in somewhat the same manner as chlorination, though less vigorously. Bromination जो है, ब्रोमीन एल्केनों का जो ब्रोमीनीकरण है वो क्लोरीनीकरण की तुलना में कम तीव्रता से होता है। This is mainly due to the difference in bond dissociation energy of the molecules involved in the reaction. क्या कारण है इसका? इसका मुख्य कारण अणुओं की जो बंध विदलन ऊर्जा है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है, उसमें जो अंतर है उसके अंतर के कारण ऐसा होता है। आप देख रहे हैं bond disso B R B R H nu और heat two B R free radical, B R free radical plus H C S three, ये मीथेन है आपका, H B R plus C S three, C S three B R B R C S three B R. इसमें आप देख रहे हैं the hydrogen abstraction of bromine radical in the propagation step is endothermic because of the fact that C H bond is stronger than H B R bond. सतत पद में प्रोपोगेटिंग स्टेप में पहला स्टेप जो था बी आर बी आर जो टूट रहे हैं सामांश विखंडन के द्वारा, बी आर फ्री रेडिकल बन रहा है, ये आपका चेन इनिशिएशन स्टेप है, चेन शुरू हुई है, श्रृंखला शुरू हुई है। लेकिन बाकी के जो स्टेप हैं वो चेन प्रोपोगेटिंग स्टेप है, चेन को जारी रखने वाले पद में ब्रोमीन मूलक द्वारा हाइड्रोजन अपहरण ऊष्माशोषी है। हाइड्रोजन का जो एब्स्ट्रैक्शन है, उनका जो निकालना है वो कैसा है? एंडोथर्मिक है, क्योंकि सी एच बंध एच बी आर बंध से क्या है? ज़्यादा प्रबल है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Thus, it is difficult for the bromine atom to acquire sufficient energy for abstracting a hydrogen atom in comparison with various chain determining steps such as combination with another bromine atom or with an alkyl radical. क्या कह रही है? विभिन्न जो श्रृंखला समाप्ति पद में जैसे दूसरे ब्रोमीन अणु के साथ संयुग्मन या एल्किल समूह के साथ संयुग्मित होने की तुलना में ब्रोमीन परमाणु को पर्याप्त ऊर्जा प्राप्त कर हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्शन करना कठिन होता है। अतः ब्रोमीनीकरण क्लोरीनीकरण की तुलना में कैसा होता है? धीमी गति से होता है। Therefore bromination is slower than chlorination. Being less reactive, being less reactive, bromine radical prefers to react with more reactive hydrogen selectively compared to chlorine atom which is less selective. अतः कम क्रियाशील जो की तुलना में, अतः ब्रोमीनीकरण क्लोरीनीकरण की तुलना में धीमी गति से होता है। कम क्रियाशीलता के कारण ब्रोमीन मूलक क्लोरीन मूलक की तुलना में अधिक क्रियाशील हाइड्रोजन परमाणु के साथ वरीयता से क्रिया करता है, अर्थात क्लोरीन कम वर्णात्मक है। हम बाद में आपको समझाएंगे कि हमारे पास एक टॉपिक है, हमारे यहाँ एक टॉपिक होता है रिएक्टिविटी एंड सेलेक्टिविटी, अभिक्रियाशीलता एवं वर्णात्मकता। वही बता रहे हैं कि जो ब्रोमीन मूलक है वो क्लोरीन मूलक की तुलना में अधिक क्रिया, क्रियाशील हाइड्रोजन परमाणु के साथ वरीयता से क्रिया करता है, अर्थात क्लोरीन कम वर्णात्मक है। ब्रोमीन क्या है? अधिक वर्णात्मक है, सेलेक्टिव ज़्यादा है, क्लोरीन सेलेक्टिव कम है। Thus, bromination of isobutane yields most exclusively tertiary butyl bromide. अतः आइसोब्यूटेन का ब्रोमीनीकरण पूर्णतया तृतीयक टर्शरी पूर्णतया तृतीयक ब्यूटिल ब्रोमाइड यानी कि 99% देता है। Iodine is less reactive of the halogens. इन सब में आयोडीन सबसे लीस्ट रिएक्टिव होता है। आयोडीन हैलोजनों में सबसे कम क्रियाशील है।
And does not affect substituent substitution with relatively inert alkanes. तथा इसकी एल्केन के साथ जो अभिक्रिया है वो कैसी होती है? व्युत्क्रमणीय होती है और एल्केन की पुनः प्राप्ति होती है। आप देख रहे हैं further the reaction of iodine with alkane is reversible. Iodine के साथ जो एल्केन की अभिक्रिया है वो कैसी है? रिवर्सिबल है और इन द और एल्केन की इसमें वापस वापस प्राप्ति हो जाती है R H plus I two R I plus H I. However direct iodination can be achieved by using strong oxidizing agents like iodic acid, HgO, nitric acid to destroy the HI formation in the process. अब आप कहेंगे इस, इसके द्वारा तो ये अभिक्रिया करेगा नहीं, तो हम क्या करते हैं, यदि हमें आयोडीन से करनी है अभिक्रिया तो डायरेक्ट आयोडीनेशन कराते हैं। कैन बी अचीव किसके द्वारा? स्ट्रॉन्ग, बहुत ही प्रबल ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीकारक लेते हैं ऐसे जैसे, जैसे कि आयोडिक एसिड है, एच जी ओ है, नाइट्रिक एसिड है, to destroy the H I formation in the process, ताकि अभिक्रिया में एच आई को नष्ट करना जरूरी है। Five H I plus H I O three, three I two plus three H two O. Fluorination of alkanes is highly exothermic and release of huge amount of energy during the reaction leads to the cleavage of CC as well as CH bond. एल्केनों का फ्लोरीनीकरण एक अत्यंत ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। इस अभिक्रिया के दौरान काफ़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है जो सी एच और सी सी बंध का विदलन कर देती है, क्लीवेज कर देती है, तोड़ देती है। Thank you.